हेलो IGNOU स्टूडेंट, स्वागत है आपका IGNOU के एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम कुछ बात, कुछ खास बातों पर चर्चा करेंगे, जैसे IGNOU Result Update को लेकर के, साथ ही IGNOU में रिजल्ट आपको बार-बार क्यों चेक करना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि रिजल्ट बच्चों के अपडेट नहीं होते और वे इससे परेशान होकर रिजल्ट चेक करना छोड़ देते, फिर काफ़ी समय बाद अपने रिजल्ट को देखते हैं। कुछ बातें ऐसी हैं जिन कारण से आपको रिजल्ट बार-बार चेक करना चाहिए, नहीं तो अगर ये जानकारी आपके पास नहीं होंगी तो अब आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। तो चलिए जानेंगे कि वे कौन-कौन सी बातें हैं, क्या कारण है जो आपको रिजल्ट चेक करते रहना चाहिए। साथ ही बात करेंगे IGNOU Admission के लास्ट डेट की और री रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट की। तो चलिए वीडियो को आरंभ करते हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और साथ में बने बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिएगा ताकि ऐसी महत्वपूर्ण वीडियो आपको लगातार मिलती रहे, ताकि आप IGNOU के लेटेस्ट न्यूज़ से अपडेट होते रहें। तो चलिए बात करते हैं IGNOU result की। दिसंबर 2022 में जो भी स्टूडेंट अपना एग्जाम दिए थे उन्हें अपने रिजल्ट का खास इंतजार रहता है और IGNOU में ऐसा होता है कि सभी सब्जेक्ट के नंबर एक साथ अपडेट नहीं किए जाते हैं। जैसे जैसे कॉपी चेक होती जाती है, जिस सब्जेक्ट की कॉपी चेक होती जाती है उस उस सब्जेक्ट के नंबर अपडेट किए जाते हैं। तो इस प्रकार से काफ़ी समय और लंबा समय लग जाता है रिजल्ट आने में। तो चलिए इस समय हम IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं, देख सकते हैं रिजल्ट का हमें ऑप्शन मिल रहा है। सिंपल रिजल्ट पे हम क्लिक करेंगे और देखते हैं लास्ट अपडेट कब आया था और साथ ही बात करेंगे कि रिजल्ट क्यों चेक करना चाहिए आपको। तो चलिए अभी हम टर्म एंड की बात कर रहे हैं तो सिंपल टर्म एंड का ऑप्शन लेंगे और नीचे जब हम आएंगे तो यहाँ हमें दिखेगा दिसंबर 2022 एग्जाम रिजल्ट की। अगर आप उससे पहले के रिजल्ट को चेक करना चाहते हैं तो यहाँ सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, वहाँ से आप ऑप्शन लेकर के उस सेशन, उस ईयर के रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। तो बात कर रहे हैं दिसंबर 2022 एग्जाम रिजल्ट की, तो सिंपल हम दिसंबर 2022 एग्जाम रिजल्ट पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ देख सकते हैं कि दो फरवरी दो हज़ार तेईस, दो फरवरी 2023 को लास्ट अपडेट किया गया था। और अपने रिजल्ट को चेक करने के लिए सिंपल आपको यहाँ पे अपना इनरोलमेंट नंबर डालना है और आपका रिजल्ट शो कर देगा। अगर इनरोलमेंट नंबर शो नहीं कर रहा है, यानी कि आपके एक भी सब्जेक्ट की कॉपी चेक नहीं हुए हैं, नंबर अपडेट नहीं हुआ, इसलिए रिजल्ट शो नहीं कर रहा है, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जैसे आपके नंबर कॉपी चेक होंगी, नंबर अपडेट होंगे, यहाँ पे रिजल्ट आपको शो करना आरंभ कर देगा। बहुत से बच्चों के रिजल्ट आने आरंभ हो गए हैं, आपके भी आ चुके होंगे। निश्चित ही यहाँ इनरोलमेंट नंबर डालें और चेक करें। लास्ट अपडेट दो फरवरी 2023 को आ चुका है। तो ये है। साथ ही रिजल्ट चेक करना क्यों जरूरी है? कई बार क्या होता है कि आप मान लीजिए आपने अच्छा पेपर लिखा था, एग्जाम अच्छा दिया था, सभी प्रश्नों के सही उत्तर दिए थे, पर आपको नंबर कम मिलते हैं या फिर किसी कारण से फेल भी कर दिया जाता है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, आपके पास तीस दिन का समय होता है। अगर आप अपनी कॉपी का रीवैल्यूएशन करवाना चाहते हैं, दोबारा रीचेकिंग करवाना चाहते हैं, तो आपको तीस दिन का समय मिलता है और उस तीस दिन के भीतर आपको इसके लिए अप्लाई और रिक्वेस्ट करना होता है। इसलिए तीस दिन के भीतर ही आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। अगर आप नहीं कर पाते हैं तो आपको ये दिक्कतें आ सकती हैं, तो इसलिए अब अपने रिजल्ट को चेक करते रहें। चलिए अब बात करते हैं IGNOU Admission और IGNOU री रजिस्ट्रेशन डेट की। तो चलिए इसके लिए हम IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट के फ्रंट पेज पे आते हैं, पहले पेज पे आते हैं और वहां देखते हैं किस प्रकार की जानकारी वहां दी गई है। तो चलिए बात कर लेते हैं ऑनलाइन एडमिशन की। तो यहाँ ऊपर ही आपको सबसे पहले लिंक मिलता है। जैसे ही आप अप्लाई now पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ लिंक मिलेगा, आप देख सकते हैं। और ऊपर आपको पूरा जानकारी दिया गया है कि admission link for ODL and online program for January 2023 session, दो हज़ार जनवरी 2023 सेशन के लिए एडमिशन हो रहा है। और यह जो लास्ट डेट था वो 31 जनवरी था, जिसे बढ़ा करके 10 फरवरी कर दिया गया है। तो आप लोग के लिए, ऐसे स्टूडेंट के लिए जो अभी तक किसी भी कारण से एडमिशन नहीं लिए हैं, IGNOU से पढ़ाई जारी रखना चाहते हैं, अपनी पढ़ाई पुनः स्टार्ट करना चाहते हैं, उनके लिए अच्छा मौका है। 10 फरवरी से पहले अपने एडमिशन को, एडमिशन फॉर्म को फिलअप कर ले। एडमिशन फॉर्म कैसे भरेंगे इसके लिए पूरी वीडियो मैंने पहले बना रखी है, उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां देख करके आप फॉर्म भरना सीख सकते हैं और अपना एडमिशन ले सकते हैं, एडमिशन फॉर्म भर सकते हैं। चलिए साथ ही बात करेंगे लास्ट डेट री रजिस्ट्रेशन के लिए। ऐसे स्टूडेंट जिनका ईयरली कोर्स है, जिन्होंने जनवरी 2022 में अपना एडमिशन या री रजिस्ट्रेशन री रजिस्ट्रेशन करवाया था, उन्हें अभी जनवरी 2023 में री रजिस्ट्रेशन फिर से करवाना होगा। इसके लिए लास्ट डेट आपको दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे, इसे मैं लेता हूँ फुल स्क्रीन पे, देख सकते हैं यहाँ पे last date for re registration for the January 2023 session has extended till tenth February. इसे भी 10 फरवरी तक बढ़ा दिया गया है, इसे भी 10 फरवरी तक बढ़ा दिया गया है। अगर आप री रजिस्ट्रेशन के लिए एलिजिबल हैं तो री रजिस्ट्रेशन अवश्य करवा लें। 6 मंथ का कोर्स है, अगर आपने जुलाई जून 2022 में अगर आपने एडमिशन या रजिस्ट्रेशन करवाया था तो आप भी एलिजिबल हैं इसके लिए। अगर आपका 6 मंथ का कोई प्रोग्राम कोर्स है या फिर ईयरली है तो जनवरी 2022 में आपने एडमिशन या री रजिस्ट्रेशन करवाया था तो जनवरी 2023 आपके लिए है और आपको रजिस्ट्रेशन करवा लेना चाहिए। अगर ये नहीं करवा पाते हैं तो इसमें क्या होता है, आपका 6 मंथ आप बैक हो जाते हैं, आपका 6 महीने खराब हो जाता है, क्योंकि 6 महीने फिर आपको इसके लिए इंतजार करना पड़ेगा। तो इस सब का ध्यान रखिए और अपने समय को नष्ट होने से बचाएं और समय पर अपने कोर्स को कंप्लीट करने के लिए ये सारी जानकारी आपको अवश्य होनी चाहिए थी, इसलिए मैंने यह वीडियो बना करके आपको आपके साथ यह जानकारी शेयर किया है। उम्मीद है आपके यह काम आएगा और आप इस पर ध्यान भी देंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे किसी महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।